Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आपके लिए आज आपका नया chapter लेकर आई हूँ। बुक हमारी चल रही है antra. तो antra में जो ये नया chapter हम लेकर आए हैं ये है Gunge। लिखा है रांगेय राघव द्वारा। इन्होंने यहाँ पर इस कहानी के माध्यम से हमें समझाने की कोशिश करी है कि जो लोग गूँगे होते हैं, जिनको शारीरिक कुछ विषमताएँ होती हैं, जो चीज़ें नहीं कार्य करती, ऐसे व्यक्तियों के अंदर भी संवेदनाएँ होती हैं। हम उन पर दया नहीं करें, हम उनकी जो है वेदना को समझें, उनको चाहें। दया करने पर जो भाव आता है वो हो जाता है अधिकार का भाव। हमने तुम पर दया की है तो, तो हमारा अधिकार है तुम पर। तो इस कहानी के माध्यम से यहाँ पर कवि ने बहुत बड़ी समस्या को हमारे सामने उजागर किया है। तो यहाँ देखेंगे पहले तो जो लेखक ने हमसे कही क्या है यहाँ पर चीजें। पहला क्या है, पाठ परिचय हमारे सामने है। Gunge कहानी में एक गूँगे किशोर के माध्यम से शोषित पीड़ित मानव की अवस्था का चित्रण किया गया है। एक व्यक्ति जो गूँगा है वो किस तरीके से शोषित हो रहा है, चीजें किस तरीके से घटित हो रही है, ये हमें बताया गया है। ऐसे विकलांगों के प्रति व्याप्त संवेदनहीनता को रेखांकित किया गया है। तो ऐसे लोगों जो विकलांग हैं, हम बोलेंगे जिनको कि जिनके पास कोई शारीरिक शारीरिक अंग कार्य नहीं करता, तो ऐसे लोगों के लिए बिल्कुल भी कोई संवेदना नहीं है, उस पे आप उसको अत्याचार कर रहे हैं, ये भी गलत चीज है। ऐसे व्यक्तियों को जो देखते सुनते हुए भी प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करते, उन्हें गूँगे और बहरे कहा गया है। इसलिए कहानी का शीर्षक Gunge पूर्णता सार्थक है। यानी कि जहाँ पर हम देखते हैं कि लोगों पर अत्याचार हो रहा है, सब कुछ जानते हैं, लेकिन तब भी गूँगे बहरे बने, कुछ नहीं बोलते, तो ऐसे व्यक्ति भी गूँगे बहरे के समान ही होते हैं। इसलिए इस पाठ का जो शीर्षक रखा गया है Gunge, एकदम सार्थक है, क्योंकि यहाँ पर इस पाठ में शीर्षक में, इसमें पाठ में एक व्यक्ति गूँगा है, इसलिए उसका गूँगा है तो कहानी का शीर्षक आ ही सकता है। लेकिन साथ ही जो व्यक्ति देखते सुनते हुए भी कुछ नहीं बोलते, उनके लिए भी गूँगा शब्द एकदम सही है। अब क्या पाठ शुरू कहाँ हो रहा है? कहानी का प्रमुख पात्र गूँगा किशोर है। तो जो मेन कैरेक्टर है उसका नाम किशोर है और वो गूँगा है। वह जन्म से बहरा होने के कारण गूँगा है। गूँगा बहुत मेहनती एवं स्वाभिमानी है। वो जन्म से बहरा है और बहरा होने से उसके फिर एक घटना घटी जिसके कारण वो गूँगा भी हो गया। गूँगा तीव्र बुद्धि है, मेहनती है, स्वाभिमानी है और तीव्र बुद्धि भी है, मतलब उसके पास सब कुछ है, बस वो बोल नहीं सकता, सुन नहीं सकता।
वह हाथ के इशारे से बताता है कि जब वह छोटा था उसकी माँ छोड़कर चली गई थी। यानी कि अब वो इशारे से चीजों को बता रहा है कि जब वो छोटा था तो उसकी माँ उसे छोड़कर चली गई थी, क्योंकि उसका बाप मर गया था, उसका पिताजी मर गए तो माँ ने उसको भी छोड़ दिया। वह यह भी बताता है कि वह भीख नहीं लेता, मेहनत का खाता है। मतलब गूंगा बहरा है लेकिन भीख नहीं मांगता, वो मेहनत करता है तब कमाता है तब खाता है। गूंगा गला खोलकर दिखाता है कि बचपन में गला साफ करने की कोशिश में किसी ने उसका कौकल काट दिया था। तो अब क्या होता है, बोलते हैं ना यहाँ पे एक कॉट होता है, वो किसी ने गला साफ करने के चक्कर में उसका वो कौकल काट दिया था, जिसके कारण, कारण से वो गूंगा भी हो गया। पहले बहरा था, बाद में गूंगा हो गया। चमेली ने पहली बार कौकल के महत्व को अनुभव किया। अब जो इस कहानी में एक स्त्री है जिसका नाम है चमेली, जिसको ये गूंगा अपनी सारी कहानी इशारों से समझा रहा है, उसे तब पहली बार समझ में आया कि ये जो कौकल गले में लगा होता है, छोटा सा होता है, उसका क्या महत्व होता है, क्योंकि वो कट जाए तो हम बोल नहीं सकते। चमेली बहुत भावुक महिला है, उसने चार रुपए और खाने पर गूंगे को नौकर रख लिया। अब चमेली जो स्त्री है वो बहुत ही संवेदनशील स्त्री है, भावुक है। जब उस किशोर उसको सारी कहानी बता रहा था तो वो भावुक हो गई। तो उसने क्या बोला कि हम चार रुपए तुमको देंगे महीने के और खाना देंगे, मेरे घर में चलो काम करने के लिए। पड़ोसिन सुशीला ने उसे सावधान किया कि बाद में पछताओगी। उसने फूफा के बारे में बताया कि वे उसे बहुत मारते थे, अब वह वापस नहीं जाना चाहता। वे चाहते थे कि गूंगा पल्लेदारी करके ये पैसा कमाकर उन्हें दे। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, चमेली ने उसे जब घर में रखा तो उसकी पड़ोसी ने उसे चेताया कि तुम्हें बाद में बहुत पछताना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ऐसे लोग जो है ना, अभी तो संवेदना दिखा के जाते हैं, फिर पूरा घर लूटपाट के ले जाते हैं। तो ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए, इन लोगों को घर पे नहीं लाना चाहिए। ठीक है, लेकिन चमेली नहीं मानती और उसके अपने घर पे रख लेती है। तो इधर जो है किशोर उसको बताता है कि उसका फूफा जो है वो चाहता था कि पल्लेदारी यानी कि जो है लोगों का लूट मार ये सब चीजें करके पैसे लेकर आए और उसको दे आके, लेकिन वो नहीं करना चाहता था, इसलिए वो वहां से भाग आया। अब ये यहाँ, यहाँ पर मेहनत की कमाई करना चाहता है। एक दिन गूंगा भाग गया। सबके खा सबके खाना खा चुकने के पश्चात गूंगे ने आकर इशारे में खाना मांगा। चमेली ने गुस्से में रोटियां उसके आगे फेंक दी। पहले तो गूंगे ने गुस्से में रोटी छुई तक नहीं, पर फिर ना जाने क्या सोचकर उससे रोटियां उठाकर खा ली। फिर तो अक्सर गूंगा भाग जाता था। तो क्या हुआ, बिना बताए वो चला गया कहीं, किसी को नहीं पता कहाँ जाता क्या करता।
तो चमेली को गुस्सा आ गया कि भाई कहाँ गया एकदम बिना बताए। फिर उसके बाद में जब वो लौट के आया तो उसने, उसको भूख लगी तो उसने खाना मांगा है। तो चमेली में गुस्से में थी, उसने रोटी उठाई और ऐसे करके फेंक दी, भाई लोग खाओ। उसको तो पहले भाई वो स्वाभिमानी व्यक्ति, उसको गुस्सा आ गया, उसने रोटी छुई तक नहीं, पड़ी है तो पड़ी रहे तो मैं नहीं खाऊंगा। लेकिन बाद में सोच के उठकर आया और उसने वो रोटी खा ली। अब ये सिलसिला अक्सर होने लगा, अक्सर बिना बताए वो कहीं भाग जाता था, कुछ पता ही नहीं चलता था कहाँ चला गया, क्या हुआ क्या नहीं। एक बार चमेली के पुत्र बसंता ने कस कर गूंगे को चपत जड़ दी। वो चमेली का एक बेटा था बसंता, उसने क्या किया, गूंगे को बहुत जोर से मार दिया। गूंगे का हाथ उठा, फिर ना जाने क्या सोच कर रुक गया। अब उसको मारा, बे, बे गूंगा है एक तो काम करता, तुमने मारा, तो गूंगे का भी हाथ रुका, लेकिन कुछ समझ के उसने उस हाथ को रोक लिया। उसकी आंखों में पानी भर आया और वह रोने लगा। अब कौन, गूंगा को भी चोट लगी थी और दूसरा उसका स्वाभिमान भी आहत हुआ था, तो उसके आंसू आ गए और वो रोने लगा। चमेली के आने पर बसंता बताता है कि गूंगा उसे मारना चाहता था। गूंगा सुन नहीं सकता था, पर चमेली के भाव भंगिमा से सब कुछ समझ गया। तो अब क्या था, जब वो आती है तो उसका बेटा उसे बताता है कि ये मुझे मारना चाहता था, तो वो सुन नहीं सकता था, लेकिन चमेली के चेहरे के जो हाव भाव भरे थे उससे वो पूरी तरह समझ गया कि जो है कुछ गड़बड़ है, क्या चीजें घटित हुई है उस चीजें समझ में आ गया। चमेली ने गूंगे को मारने के लिए हाथ उठाया तो गूंगे ने उसका हाथ पकड़ लिया। चमेली को भी गुस्सा आया कि बेटे पे हाथ उठा, तो उसने हाथ जैसे ही उठाया, गूंगे ने उसका हाथ पकड़ लिया। तो अब इस पर चमेली को और गुस्सा आ गया, मेरा हाथ पकड़ा। चमेली को लगा जैसे उसके पुत्र ने उसका हाथ पकड़ लिया। उसने घृणा से अपना हाथ छुड़ा लिया। उसने सोचा कि यदि उसका बेटा गूंगा होता तो वह भी ऐसे ही कष्ट उठा उठाता। अब उसका हाथ रोक लिया, गुस्सा तो आया था, लेकिन उसने अपना हाथ छुड़ा लिया। लेकिन बाद में चमेली सोचती है कि अगर मेरा बेटा गूंगा होता तो वो भी ऐसे ही सोच, वो भी उसके साथ भी ऐसा घटित होता, कोई उसे मारता, उसे समझ नहीं आता, ये सब चीजें होती उसके साथ में। अब देखिए कहानी में कई बिखराव चल रहे हैं। कारण क्या है कि गूंगा कहाँ भाग के जा रहा है ये तो कहानी में मेंशन नहीं है, लेकिन वो क्या सोच रहा है इस चीज को हम समझ सकते हैं। एक जगह उसने क्या था, पहले रोटी नहीं छुई, फिर वो रोटी खा लेता है। सो तो यहाँ पर क्या होता है कि घर में भी अगर माँ गुस्सा हो तो कभी-कभी गुस्से में आ जाती है। तो उसने यही सोचकर खा लिया कि जैसे मेरी माँ मुझसे गुस्सा करती वैसे ये मुझसे गुस्सा, चमेली गुस्सा कर रही है, इसलिए वो जब उस समय तो जब उसको रोटी फेंकेगी तो गुस्सा आया तो उसने नहीं खाया, लेकिन बाद में जब उसने ठंडे दिमाग से सोचा तो उसने रोटी खा ली। फिर दूसरी बार, अब दूसरी बार एक चीज़ हुई कि चमेली, चमेली ने हाथ उठाया, ठीक है ना, चमेली ने हाथ उठाया तो क्या कहते हैं, किशोर ने पकड़ लिया उसका हाथ। तो यहाँ पर भी क्या चीज़ें घटित हो रही हैं कि वो दोनों में रिश्ता तो बन रहा है, लेकिन यहाँ पर चीजें आ रही हैं अपनत्व की कमी के कारण।
कि हम उसको उस पर दया तो दिखा रहे हैं कि उसके अंदर कोई कमी है इसलिए हमने दया दिखाई, अपने घर में रखा, लेकिन उसका शोषण भी कर रहे हैं, उसका बेटा करता है, तो ये चमेली चीज समझ नहीं पाती। तो यही शोषण वहां पर दिखाया जा रहा है हर जगह। गूंगे के हाथ पकड़ने से चमेली को उसके शारीरिक बल का अंदाजा हुआ कि गूंगा बसंता से कहीं अधिक ताकतवर है, परंतु फिर भी उसने अपना हाथ बसंत पर नहीं चलाया था, इसलिए कि बसंत बसंत है, गूंगा गूंगा है, किंतु पुत्र की ममता ने इस विषय पर चादर डाल दी। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि जब किशोर ने उसका हाथ पकड़ा तो उसे समझ में आ गया था चमेली को कि ये बहुत ताकतवर है और उसके बेटे से कहीं ज्यादा ताकतवर है, लेकिन तब भी उसने अपने बेटे पे कभी हाथ नहीं उठाया था। तब वो सोचती है कि मेरा बेटा यानी कि बसंत बसंत है और गूंगा गूंगा है, यानी कि बेटा बेटा है और दूसरा वाला बाहर वाला है। तो ये सब चीजें, ये फर्क चीजें समझ में उसको आ रही थी, यही चीजें हुआ। तो पुत्र की ममता ने इन सारी चीजों पर पट्टी डाली, यानी कि यहाँ बसंत की गलती थी वो समझ चुकी थी, लेकिन तब भी जो है उसने कुछ नहीं किया। एक बार घृणा से विवश चमेली ने गूंगे से कहा, क्यों रे तूने चोरी की है? गूंगा चुप हो गया। चमेली ने हाथ पकड़कर द्वार से निकल जाने को कहा। तो एक बार भाई कुछ चोरी हुआ तो उसे सीधे पूछ लिया, क्या तुमने चोरी की? सुन नहीं सकता था, तो उसको सीधे हाथ पकड़ के घर के दरवाजे पे लाई कि अब तुम यहाँ से निकल जाओ। गूंगे की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। चमेली उस पर खूब चिल्लाई, उसे बहुत बुरा भला कहा, लेकिन जैसे मंदिर की मूर्ति कोई उत्तर नहीं देती वैसे ही उसने भी कुछ नहीं कहा। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, उसके ऊपर चोरी का इल्जाम लगाया जा रहा था, वो बहुत चीखा, चिल, चिल्लाई, सब कुछ की उसने, चमेली चिल्लाई थी, लेकिन उसकी समझ में कुछ आ नहीं रहा था क्योंकि वो सुन नहीं सकता था, वो खाली हाव भाव देख सकता था। अब जैसे होता है ना, भगवान की मूर्ति होती, हम सब कुछ बोलते रहते हैं मगर वो हिलती नहीं, कुछ नहीं करती, उसी तरह वो शांत था। क्यों? क्योंकि उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन जैसे उसे केवल इतना ही समझ में आया कि मालकिन नाराज है। अब उसको समझ में क्या आ रहा था कि मालकिन थोड़ा नाराज है किसी बात को लेकर, क्या बात हुई है क्या वो नहीं हुआ है उसे कुछ समझ में नहीं था, और उसे घर से निकल जाने के लिए कह रही है। उसे इस बात पर हैरानी है कि अविश्वास हो रहा था, कहा हैरानी और अविश्वास हो रहा था। अंततः चमेली ने उसे हाथ पकड़कर दरवाजे से बाहर धकेल दिया। अब क्या था, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था हो क्या रहा है, बस वो चिल्ला रही है, कुछ घटित हुआ है, कुछ हुआ। अब वो क्या करती है, अंततः चमेली उसका हाथ पकड़ती है और हाथ पकड़ के उसे बाहर निकाल देती है। अब उसे हैरानी हैरानी और अविश्वास इसलिए हो रहा था, वो स्त्री जो उस पर दया करके उसे लाई थी आज वो उस पर विश्वास नहीं कर रही थी, तो इस बात का उसे बड़ी हैरानी थी और अविश्वास भी हो रहा था कि नहीं ऐसा नहीं कर सकती। तो ये सभी सिचुएशन हमको दिखा रही हैं कि यहाँ पर विश्वास की कमी थी सभी के अंदर, खासतौर से चमेली के अंदर।
करीब एक घंटे बाद शकुंतला और बसंत यह कहकर चिल्ला उठे, अम्मा अम्मा, चमेली ने देखा, चमेली ने देखा कि गूंगा खून से भीगा हुआ था। अब क्या हुआ, वो तो चला गया था। फिर एक घंटे बाद, एक घंटे बाद जो है शकुंतला और बसंत, चमेली के लड़का बेटा और बेटी जो है वो बहुत जोर से चिल्लाते हैं। क्या देखते हैं कि गूंगा जो है वो खून से लथपथ दरवाजे पर बैठा हुआ है, खून से भीगा था, उसका सिर फट गया था, वह सड़क पार के लड़कों से पिट कर आया था, क्योंकि वह गूंगा होने के कारण उनसे दबना नहीं चाहता था। दरवाजे की दहलीज पर सिर रख कर वह कुत्ते की तरह चिल्ला रहा था। चमेली चुपचाप देखती रही। चमेली सोचती रही कि आज के दिन ऐसा कौन है जो गूंगा नहीं ही है, गूंगा भी स्नेह चाहता है, समानता चाहता है। अब क्या हुआ, वो लड़का गुस्से से घर से निकाल दिया गया था, वो निकल के जाता है बाहर रोड के दूसरी तरफ जो है ना, कुछ लड़के उसको मिल जाते हैं, उससे बहस होती है सब, मतलब अब ये तो बोल नहीं सकता, अब ये गूंगा है तो उन लोगों ने उसे जो है परेशान करना शुरू किया, लेकिन ये दबना नहीं चाहता तो उन लोगों ने उसको खूब पीटा, उसके सर पे खून निकलने लगा। वो आके अब जाता कहाँ, तो यहीं आ गया वापस। अब चमेली खड़ी ये सोच रही थी, आज के समय में गूंगा कौन नहीं है जो इस गूंगे व्यक्ति पर भी ध्यान देख रहा है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन शांत है। वो एक तरीके से अपने बारे में भी सोच रही थी, सभी के बारे में नहीं, अपने बारे में सोच रही थी। वो सब कुछ जानती थी, समझती थी, लेकिन तब भी वो परिस्थितियों के आगे चुप थी। तो गूंगा व्यक्ति, जिस सिर्फ यहाँ गूंगा ही नहीं, जिसको भी है उसको समानता चाहिए, दया नहीं चाहिए, संवेदना नहीं चाहिए, उसे बराबर चाहिए। जैसे जो लोग नॉर्मल होते हैं, जैसे लाइफ जीते हैं, वैसे वो लोग भी वो लाइफ जीना चाहते हैं। किसी तरह की मदद नहीं उनको करिए, उन्हें सिर्फ बराबरी का दर्जा दीजिए। तो इस कहानी में हमने देखा कि देखते सुनते हुए भी चमेली ने जो है उसके ऊपर यकीन नहीं किया, साथ ही और अलग लोगों ने भी उसका शोषण किया, किस तरीके से चीज़ें घटित हुई। तो इस पार्ट में हमें यही दे, देखने को मिला है कि जो लोग के पास नहीं होती उनके लिए संवेदना रखिए, उनको दबाने के ऊपर, उनके ऊपर एकाधिकार करने से अच्छा है उन्हें समानता दीजिए, तो आप उनको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। तो ये पार्ट यहीं ख़त्म होता है, इसके प्रश्न उत्तर लेकर हम जल्दी आएंगे। Thank you, bye bye.